तो आप सब कैसे हो? आज क्लास एलेवेंथ की geography का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है वायुमंडल का संगठन तथा संरचना, इसके पार्ट नंबर टू को डिस्कस करेंगे। पार्ट नंबर वन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे, जो भी स्टूडेंट पार्ट नंबर वन नहीं देखा पहले उसे देखे। आज हम स्टार्ट करेंगे बच्चों पार्ट नंबर टू का क्वेश्चन नंबर सिक्स से। नंबर सिक्स में बच्चों गिवन है वायुमंडल की संरचना के बारे में क्या करना बताना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, वायुमंडल की जो संरचना बेसिकली क्या है, वायुमंडल की संरचना में बच्चों वायुमंडल बेसिकली पांच परत में बटा हुआ, उसी पांच परत के बारे में क्या करेंगे बच्चों बारी बारी से इस क्वेश्चन में पढ़ेंगे। को ध्यान से समझना क्योंकि क्वेश्चन बच्चों पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर बच्चों तापमान और दाब के आधार पे वायुमंडल को पांच परतों में बांटा गया। बोला बच्चों तापमान किसके किसके आधार पे, तापमान और दाब के आधार पे जो वायुमंडल है बच्चों उसको पांच परत में बांटा गया है। जैसे पहला बच्चों क्षोभ मंडल है। पहला क्या बच्चों क्षोभ मंडल है। ध्यान से समझना, यह वायुमंडल की सबसे निचली परत है। यह वायुमंडल की क्या बच्चों सबसे निचली परत है। इसकी औसत ऊंचाई आपको ध्यान रखना बच्चों तेरह किलोमीटर के बारे में बच्चों ध्यान से समझना, यह वायुमंडल की क्या सबसे निचली परत है। इसकी औसत ऊंचाई बच्चों तेरह किलोमीटर है। केएम का मतलब क्या बच्चों किलोमीटर है। तो क्षोभ मंडल में आपको ध्यान रखना, यह वायुमंडल की क्या बच्चों सबसे निचली परत है। इसकी औसत ऊंचाई आपको ध्यान रखना बच्चों तेरह किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई भूमध्य रेखा पे 18 किलोमीटर तथा ध्रुवों से क्या बच्चों 8 किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई है बच्चों जो भूमध्य रेखा से कितना है 18 किलोमीटर है और ध्रुवों पे कितना बच्चों 8 किलोमीटर है। तो क्षोभ मंडल के बारे में आपको ध्यान रखना चाहिए, यह वायुमंडल की क्या सबसे निचली परत है। इसकी औसत ऊंचाई ध्यान रखना बच्चों तेरह किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई बच्चों भूमध्य रेखा से 18 किलोमीटर है, जबकि ध्रुवों पर क्या बच्चों 8 किलोमीटर है। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, मौसम संबंधी सभी घटनाएं इसी परत में होती है। मौसम संबंधी बच्चों जैसे बादल का गरजना हो गया, मौसम संबंधी सभी घटनाएं इसी परत में होती है। जैसे बादल की गरजना, बोलना चाह रहा मौसम संबंधी जितनी सारी जो घटनाएं होती है बच्चों वह घटनाएं किसमें होती है, क्षोभ मंडल में होती है। तो क्षोभ मंडल में आपको बच्चों क्या क्या याद रखना है, यह वायुमंडल की क्या बच्चों सबसे निचली परत है। इसकी औसत ऊंचाई बच्चों ध्यान रखना तेरह किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई बच्चों भूमध्य रेखा से 18 किलोमीटर है, जबकि ध्रुवों पर क्या बच्चों 8 किलोमीटर है। मौसम संबंधी बच्चों सभी घटनाएं क्षोभ मंडल में होती है। एमसीक्यू के फॉर्म में अगर क्वेश्चन आता है बच्चों मौसम संबंधी घटनाएं वायुमंडल के किस परत में होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों क्षोभ मंडल में क्या होती है, मौसम संबंधी जितनी सारी जो घटनाएं हैं बच्चों वायुमंडल के क्षोभ मंडल में क्या होती है, सभी घटनाएं होती है। इतने सारे पॉइंट बच्चों आपको क्या करना है, क्षोभ मंडल से संबंधित आपको बातों को याद रखना है। इसमें बच्चों एक क्वेश्चन बहुत पेपर में रिपीट होता है कि क्षोभ मंडल जीवनदायी परत क्यों माना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन आएगा पेपर में कि जो क्षोभ मंडल है, जो वायुमंडल की सबसे जो निचली परत है, उस परत को बच्चों जीवनदायिनी परत क्यों कहा गया है। क्वेश्चन बच्चों पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आंसर को क्या करना आपको ध्यान से समझना है।
क्षोभ मंडल को जीवनदायिनी परत इसलिए कहा जाता है क्योंकि जीवित रहने के लिए समस्त जो अनुकूल जो दशाएं है बच्चों इस परत में क्या होती है, होती है। बच्चों क्षोभ मंडल को जीवनदायी परत इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो जीवित रहने के लिए जो समस्त जो अनुकूल जो दशाएं है इसी परत में क्या होती है, होती है। और इसके अलावा बच्चों वायु का जैसे चलना हो गया, वर्षा का होना हो गया, बिजली का चमकना, बादल का क्या होना बच्चों, निर्माण होना, जो सभी घटनाएं बच्चों किसमें होती है, क्षोभ मंडल में होती है। कौन कौन सी घटनाएं होती है बच्चों, वायु का चलना, वायु का चलना बच्चों, वर्षा का होना, बिजली चमकना, बादल का निर्माण होना, ये सभी जो घटनाएं होती है बच्चों क्षोभ मंडल में होती है। तो अगर क्वेश्चन आता है बच्चों क्षोभ मंडल जो परत है वह जीवनदायिनी परत क्यों कहा जाता है, तो आपको आंसर बताना है क्षोभ मंडल को जीवनदायिनी परत इसलिए कहा जाता है क्योंकि जीवित रहने के लिए जो समस्त अनुकूल जो वातावरण है बच्चों, यह जो वातावरण किसमें मिलता है बच्चों, क्षोभ मंडल में ही क्या करता है, ऐसे वातावरण मंडल में ही बच्चों ऐसे वातावरण अनुकूल रहता है जिसके कारण से इंसान क्या कर सकता है, इस अनुकूल वातावरण में जीवित रह सकता है। और क्षोभ मंडल में कौन कौन सी घटनाएं होती है बच्चों, तो आपको ध्यान रखना वर्षा का होना, बिजली का चमकना, बादलों का जो निर्माण होता है, ये सभी जो घटनाएं होती है बच्चों वह क्षोभ मंडल में होती है। इस पॉइंट बच्चों सभी मौसम संबंधी जो घटनाएं होती है बच्चों इसी परत में होती है। एमसीक्यू के फॉर्म में अगर क्वेश्चन आता है सभी मौसम संबंधी घटनाएं वायुमंडल के किस परत में होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों क्षोभ मंडल में होती है। जो परत आपको ध्यान रखना बच्चों समताप मंडल है। जो दूसरा परत है बच्चों, पहले क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल के बाद कौन सा मंडल है बच्चों, समताप मंडल। समताप मंडल का मतलब इस मंडल में जो टेम्परेचर होगा क्या होगा बच्चों, कांस्टेंट होगा। इसमें क्या होगा, टेम्परेचर क्या होगा, कांस्टेंट, और कांस्टेंट का मतलब समान रहेगा। समताप मंडल का मतलब हुआ बच्चों जो इसमें टेम्परेचर होगा क्या होगा, सेम। पढ़ना बच्चों समताप मंडल, समताप मंडल का मतलब होता है इसमें जो टेम्परेचर होगा क्या होगा बच्चों, समान होगा। यह परत बच्चों 50 किलोमीटर तक क्या हुआ, फैली हुई है। अगर पृथ्वी से पूछेगा बच्चों कि समताप मंडल कितने ऊंचाई पे है, तो आपको ध्यान से समझना बच्चों 50 किलोमीटर तक क्या है, फैला हुआ है। इसके निचले भाग की ऊंचाई तक तापमान में कोई भी परिवर्तन नहीं होता। इसके निचले भाग तक जो ऊंचाई होता है बच्चों उसमें तापमान में कोई भी प्रकार का चेंज नहीं होता, क्योंकि नाम ही क्या बच्चों, समताप मंडल। समताप मंडल का मतलब होता है इस मंडल में क्या होता है बच्चों, इस परत में क्या होता है, टेम्परेचर में किसी भी प्रकार का क्या होता है, चेंज नहीं होता है। इसीलिए इस बच्चों समताप मंडल कहा जाता है, क्योंकि इस मंडल में क्या होता है बच्चों, किसी भी तरह का टेम्परेचर चेंज नहीं होता है, सभी जगह टेम्परेचर सेम होता है, जिसके कारण से इसको बोला गया बच्चों समताप मंडल कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, इस परत के निचले भाग में बच्चों ओजोन गैस क्या है, उपस्थित है। एमसीक्यू के फॉर्म में क्वेश्चन आएगा कि ओजोन जो परत है बच्चों किसमें पाया जाता है। ओजोन परत आपको ध्यान रखना, ओजोन परत के बारे में अगर आता है तो समताप मंडल में क्या होता है, पाया जाता है, समताप मंडल में ओजोन परत का तब पाया जाता है। ओजोन परत का जो काम होता है बच्चों, सूर्य से निकलने वाले पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। अगर बच्चों ओजोन ओजोन परत सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणों को अगर अवशोषित नहीं करेगी तो अगर पृथ्वी पे आएगी तो बच्चों इंसान को क्या हो जाएगा, स्किन कैंसर हो जाएगा, जिसको हिंदी में बोलते हैं बच्चों त्वचा कैंसर। तो आपको ध्यान रखना बच्चों, समताप मंडल में यह परत बच्चों 50 किलोमीटर तक फैली हुई है। इसके निचले भाग की ऊंचाई तक टेम्परेचर में किसी भी प्रकार का चेंज नहीं होता, किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता, जिसके कारण से इसको बोला गया बच्चों समताप मंडल कहा जाता है। इस परत के जो निचले भाग में क्या होता है, ओजोन परत पाया जाता है। ओजोन परत का जो काम है बच्चों, सूर्य से निकलने वाली जो अल्ट्रावायलेट रे है, जिसको हिंदी में बोलते हैं पराबैंगनी किरणों को क्या करती है, अवशोषित करती है। अगर बच्चों ओजोन परत पराबैंगनी किरणों को अवशोषित नहीं करेगी तो पृथ्वी पर अगर पराबैंगनी किरणें आएगी, जिस इंसान पे पड़ेगा उस इंसान को क्या हो जाएगा बच्चों, स्किन कैंसर जैसे बीमारी हो जाएगा। सारे पॉइंट बच्चों आपको क्या करना है, समताप मंडल से आपको क्या करना है, याद रखना है। तीसरा जो परत पढ़ना बच्चों मध्य मंडल है। मध्य का मतलब बीच में होता है, मध्य मंडल का मतलब क्या हुआ, बीच में हुआ। इस परत का जो विस्तार है बच्चों 50 किलोमीटर से लेकर 90 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक क्या हुआ, फैला हुआ। मध्यमंडल का अगर ऊंचाई आपसे पूछेगा बच्चों तो ध्यान रखना 50 किलोमीटर से लेकर 90 किलोमीटर तक क्या हुआ, फैला हुआ। अगर बच्चों पेपर में आता है कि जो मध्यमंडल का जो विस्तार है कितने से कितने किलोमीटर तक, तो आपको ध्यान रखना 50 किलोमीटर से लेकर बच्चों 90 किलोमीटर ऊंचाई तक क्या हुआ, मध्यमंडल पाया गया हुआ। मध्यमंडल का अगर विस्तार आपसे पूछेगा बच्चों तो 50 किलोमीटर से लेकर 90 किलोमीटर की जो ऊंचाई तक क्या है, मध्यमंडल है। और इसके बाद लिखा बच्चों इस परत में ऊंचाई के साथ साथ जाने पे टेम्परेचर में क्या होती है, गिरावट होती है। बोलना चाह रहा बच्चों इस परत में जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ता है तो टेम्परेचर धीरे धीरे क्या होता है, कम होते चला जाता है। तो मध्यमंडल का आपको पहला पॉइंट याद करना, मध्यमंडल का जो ऊंचाई है बच्चों 50 किलोमीटर से लेकर नब्बे नब्बे किलोमीटर तक फैला हुआ। जैसे जैसे बच्चों ऊंचाई बढ़ता है वो धीरे धीरे क्या होता है, टेम्परेचर धीरे धीरे गिरने लगती है। तो मध्यमंडल में बस दो पॉइंट आपको याद करना है। इस परत का विस्तार बच्चों 50 किलोमीटर से लेकर 90 किलोमीटर ऊंचाई तक है। इस परत में ऊंचाई जैसे जैसे ऊपर बढ़ता है बच्चों धीरे धीरे क्या होता है, टेम्परेचर में गिरावट होने लगती है। इसका मतलब वो जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ता है तो टेम्परेचर क्या होता है बच्चों, धीरे धीरे कम होने लगता है। चौथा जो बच्चों परत पढ़ना, उस परत का नाम आपको ध्यान रखना आयन मंडल है। क्या बच्चों, चौथा जो परत है उसका नाम है बच्चों आयन मंडल। इस परत का जो विस्तार है बच्चों 90 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर तक है। पहला आपको आयन मंडल का विस्तार याद करना बच्चों, 90 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर का तक क्या आयन मंडल का विस्तार है। यहाँ पे उपस्थित गैस का जो कण है बच्चों विद्युत आवेशित, जिन्हें आयन कहा जाता है। विद्युत आवेशित का मतलब होता है कि आवेश को क्या कर सकती है, अट्रैक्ट करती है। आवेश में क्या होता है बच्चों, प्लस भी चार्ज होता है और माइनस चार्ज होता है। प्लस प्लस जो चार्ज होता है बच्चों एक दूसरे से दूर जाता है, लेकिन प्लस माइनस एक दूसरे को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है।
तो आयन मंडल में ध्यान रखना बच्चों, इस परत का जो विस्तार है 90 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर तक है। दूसरा आपको पॉइंट रखना बच्चों, यहाँ उपस्थित जो गैस के जो कहना बच्चों विद्युत आवेशित होता है, जिन्हें क्या कहा जाता है, आयन कहा जाता है। आयन में आपको ध्यान रखना बच्चों, आवेश में आपको ध्यान रखना है, प्लस प्लस जो आवेश होता है एक दूसरे से दूर जाता है, जबकि प्लस माइनस एक दूसरे को क्या करता है, आकर्षित करता है। आयन मंडल में बच्चों पृथ्वी से जो रेडियो तरंगे क्या करती है, परावर्तित करके पृथ्वी पे वापस भेज देती है। जो भी बच्चों पृथ्वी से जो रेडियो तरंगे जो आयन मंडल में जाती है, उस आयन मंडल में रेडियो तरंगों को क्या करते हैं, फिर से वापस पृथ्वी पे क्या कर सकती है, पृथ्वी पे आयन मंडल क्या कर देती है, भेज देती है। बोलना चाह रहा बच्चों, आयन मंडल का जो काम है, पृथ्वी से जितने सारे जो निकलने वाले जो रेडियो तरंगे है वह क्या कर, पृथ्वी से निकलने वाली बच्चों जो रेडियो तरंगे हवा क्या करती है, आयन मंडल में जब जाती है तो आयन मंडल क्या करता है, उस रेडियो तरंगों को क्या करते हैं, पृथ्वी पे वापस भेज देती है। तो वही बात इसमें लिखना चाह रहा बच्चों, आयन मंडल क्या करते हैं, पृथ्वी से निकलने वाले रेडियो तरंगों को परावर्तित मतलब रिटर्न करके क्या कर देते हैं, पृथ्वी पे वापस भेज देती है। तो आयन मंडल में बस तीन पॉइंट आपको ध्यान रखना। आयन मंडल का जो विस्तार बच्चों 90 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर तक है। यहाँ पे उपस्थित गैस के जो कहना बच्चों विद्युत आवेश, जिन्हें क्या कहा जाता है, आयन कहा जाता है। आयन में बस दो पॉइंट आपको ध्यान रखना, प्लस प्लस जो चार्ज होता है एक दूसरे से एक दूसरे को रिपेल करता है, जबकि प्लस माइनस चार्ज होता है एक दूसरे को आकर्षित करता है। आयन मंडल बच्चों पृथ्वी से निकलने वाले जो रेडियो तरंगों को क्या कर देते हैं, परावर्तित करके दोबारा क्या कर देते हैं बच्चों, पृथ्वी पे वापस भेज देती है। किसको बच्चों, रेडियो तरंगों को। पांचवा जो पढ़ना बच्चों बाह्य मंडल पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, लास्ट परत है पांचवा जिसका नाम है बच्चों बाह्य मंडल। आयन मंडल के ऊपर जो वायुमंडल के सबसे ऊपरी परत है जिसे क्या कहा जाता है बाह्य, बाह्य का मतलब सबसे आखिरी है बच्चों, सबसे लास्ट है आयन मंडल के ऊपर। किसके ऊपर बच्चों, आयन मंडल के ऊपर जो वायुमंडल का जो सबसे ऊपरी जो परत है जिसको बाह्य मंडल कहा जाता है, इस परत में वायु बहुत विरल होती है। विरल का मतलब बहुत हल्के होती है और धीरे धीरे क्या हो जाती है बच्चों, अंतरिक्ष में क्या हो जाती है, विलीन हो जाती है। बाह्य मंडल होती है बच्चों धीरे धीरे क्या होता है, अंतरिक्ष में विलीन हो जाती है, विलीन मतलब मर्ज हो जाती है। तो बाह्य मंडल में बच्चों दो तीन पॉइंट आपको याद करना। आयन मंडल के ऊपर जो वायुमंडल के जो सबसे ऊपरी परत जिसे क्या कहा जाता है बाह्य मंडल कहा जाता है, इस परत में बच्चों वायु क्या होती है, बहुत विरल होती है। विरल का मतलब हल्के हो जाती है, जो धीरे धीरे क्या कर देते हैं अंतरिक्ष में विलीन हो जाती है। इसी के साथ बच्चों चैप्टर नंबर एट के जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे बच्चों, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बच्चों इस वीडियो में डिस्कस कर दिए। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। आप लोग का कमेंट ही बच्चों हम लोग को मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए, साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। Thank you.